साथियों, आज की इस क्लास में हम आप सभी के लिए लेकर के हाजिर हो चुके हैं RPF Constable तथा एसआई परीक्षा 2024 के लिए Reasoning का एक बेहतरीन प्रैक्टिस सेट। साथियों, आज की इस क्लास में हमारा Reasoning का प्रैक्टिस सेट नंबर 11 होगा, जो कि प्रॉपर हमने RPF Constable और एसआई परीक्षा के लिए शुरू किए गए प्रैक्टिस सेट का नंबर है। इसके अतिरिक्त यदि प्यारे दोस्तों आपने देखे हैं तो आप पिछले पार्ट को भी जाकर के देखिएगा, वहां पर भी हमने Reasoning को बहुत ही शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से समझाया है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज की इस क्लास की। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आज की इस क्लास में रहने वाले हैं, जैसे कि के सामने है क्वेश्चन नंबर एक। कहा गया है दोस्तों, इसमें बोला है कि निम्नलिखित प्रश्न में तीसरे शब्द का चौथे शब्द से वही संबंध ज्ञात कीजिए जो पहले शब्द का दूसरे शब्द से है। साथियों, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, अच्छे से याद रखेंगे। देखो, लिखा गया है सुई, क्या लिखा है? सुई लिखा है। सुई का संबंध किससे है? तो साथी आप लोग याद रखेंगे घड़ी से है। किससे? घड़ी से। और हमें बताना किसका संबंध है, तो याद रखेंगे पहिए का। किसका बताना है? पहिए का। इस बात को याद रखेंगे। तो देखो, घड़ी में क्या होती है? सुई होती है। उसी प्रकार पहिया कहाँ पर होता है? तो आप लोग बोलेंगे भैया पहिया जो होता है वो वाहन में होता है। कहाँ पर होता है? वाहन में। और वाहन हमें विकल्प नंबर सी में दिया है। विकल्प नंबर सी हमारा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इस बात को याद रखेंगे। देखो, जिस प्रकार घड़ी में सुई होती है उसी प्रकार वाहनों में क्या होते हैं? पहिया होते हैं। इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। और कोई उत्तर नहीं बनेगा, उत्तर बनेगा केवल और केवल विकल्प नंबर सी। दूसरे नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरे नंबर का प्रश्न एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको याद रखेंगे। कहा गया है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी। देखिए साथियों, एक महत्वपूर्ण श्रृंखला है, इसको हम थोड़ा अलग से लिखते हैं। उन्नीस है, उन्नीस के बाद में सैंतीस है, सैंतीस के बाद में चौहत्तर है, चौहत्तर के बाद में एक सौ सैंतालीस है, ठीक है। और एक सौ सैंतालीस के बाद में दो सौ चौरानवे है। और आगे हमें फाइंड आउट करना है कौन सा नंबर यहाँ पर आएगा, ठीक है। अच्छा सा क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखेंगे किस तरह से इसको हम देखते हैं। देखो साथियों, गौर से देखो, पहले और दूसरे के बीच का अगर हम संबंध देखते हैं, पहले और दूसरे अंकों के बीच का संबंध देखते हैं तो गौर से देखेंगे यहाँ पर मल्टीप्लाई का टू हुआ है और माइनस का वन हुआ है। इस बात को याद रखेंगे। गुणा का दो और माइनस का वन, यानी उन्नीस दूनी जब हम करेंगे अड़तीस होगा और एक घटा देंगे तो सैंतीस आ जाएगा। इसी प्रकार आगे क्या हो रहा है भैया? आगे हो रहा है सैंतीस दूना चौहत्तर, सीधा का सीधा मल्टीप्लाई दो, ठीक है। इस बात को याद रखेंगे। इसके अलावा तीसरे और चौथे में क्या हो रहा है? तो तीसरे और चौथे में वही लॉजिक चल रहा है, चौहत्तर दूनी एक सौ अड़तालीस और एक सौ अड़तालीस में अगर एक घटा देंगे तो एक सौ सैंतालीस आ जाएगा, ठीक है।
और आगे चेक करते हैं तो आगे चेक करोगे तो एक बार में आपका मल्टीप्लाई दो हो जाएगा, यानी एक सौ सैंतालीस दूनी दो सौ चौरानवे। क्या हो जाएगा? एक सौ सैंतालीस दूनी दो सौ चौरानवे। तो अगली बार में क्या आना चाहिए? अगली बार में भाई यहाँ पर गौर से देखेंगे, पहले गुणा दो था, फिर माइनस वन, फिर गुणा दो केवल, फिर गुणा दो माइनस वन, फिर केवल गुणा दो। तो अगली बार में क्या आएगा? अगली बार में आएगा गुणा तो दो होगा और माइनस का वन होगा। साथियों अच्छे से याद रखेंगे। देखो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। देखो चौरानवे दूनी कितना होता है, तो आप बोलेंगे सर पंचानवे दूनी होता है एक सौ नब्बे, ठीक है। और दो सौ का दूनी कितना होता है, दो सौ का दूनी चार सौ हो जाता है, ठीक है। दो सौ का दूनी चार सौ और पंचानवे दूना एक सौ नब्बे। लेकिन भाई यहाँ पर तो केवल चौरानवे था, एक सौ नब्बे में तो फिर हम दो घटा देंगे। क्या कर देंगे, एक सौ नब्बे में दो घटा देंगे तो ये कितना बचेगा, एक सौ अठासी बचेगा। कितना, एक सौ अठासी। चूंकि हमने गुणा दो किया तो हमारी ये संख्या आई, ठीक है। जब गुणा दो किया दो सौ चौरानवे का तो ये संख्या आई। ये संख्या कितनी है, तो चार सौ एक पाँच सौ, पाँच सौ अठासी है। कितनी है साथियों, पाँच सौ अठासी। दो सौ चौरानवे दूना का होता है पाँच सौ अठासी, और जब पाँच सौ अठासी में एक घटा देंगे तो साथियों आपका उत्तर बनेगा पाँच सौ सतासी। क्या बनेगा, पाँच सौ सतासी बनेगा, जो कि विकल्प नंबर दो में दिया है। विकल्प नंबर दो इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। देखो लॉजिक क्या है, लॉजिक है पहली बार में गुणा दो माइनस वन और दूसरी बार में केवल गुणा दो, तीसरी बार में गुणा दो माइनस वन, चौथी बार में केवल गुणा दो और पांचवी बार में गुणा दो माइनस वन करेंगे तो पाँच सौ सतासी हमारा आ जाएगा। चलिए साथियों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर तीन एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी देखिए। कहा गया है साथियों निम्नलिखित चार अक्षर समूहों में से तीन किसी निश्चित तरीके से एक समान है, उनमें से एक असंगत है। असंगत अक्षर समूह का चयन करें। भाई इसके लिए हम क्या करते हैं, हमेशा स्थानीय मान के माध्यम से करते हैं। तो दोस्तों आठ पर होता है एच, जी होता है सात पर, ठीक है, आठ पर एच और जी सात पर और एफ होता है साथियों छह पर। इसके बाद यू देखेंगे तो इक्कीस पर होता है, बाईस पर होता है साथियों वी और तेईस पर होता है डब्ल्यू, ठीक है, इस तरह से। इसके अलावा आर को देखेंगे साथी तो आप लोग पाएंगे आर होता है अठारह पर और क्यू होता है हमारा सत्रह पर और पी होता है सोलह पर, ठीक है, इस तरह से। एल को देखेंगे तो साथी बारह पर होता है, के हमारा ग्यारह पर होता है और जे हमारा दस पर होता है। तो साथियों गौर से देखो, आप लोग इसको गौर से देखिए, सात में एक गया, सॉरी आठ में एक गया सात और सात में एक गया छः, यानी कि दो बार में माइनस वन हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक जुड़ रहा है, प्लस का एक हुआ इक्कीस एक बाईस और बाईस में एक जुड़ेगा तो तेईस। आगे देखो अठारह में से एक जाएगा सत्रह और सत्रह में से एक जाएगा सोलह, बारह में से एक जाएगा साथियों ग्यारह और ग्यारह में से एक जाएगा तो दस। देखो तीन जगह ऐसी हैं जहां पर प्लस का, सॉरी तीन जगह ऐसी हैं जहां पर माइनस का वन हो रहा है, जबकि एक जगह ऐसी है जहां पर प्लस वन हो रहा है। वो जगह कौन सी है, वो विकल्प नंबर तीन की है, विकल्प नंबर तीन की है, इस बात को याद रखेंगे। इक्कीस बाईस तेईस जिसमें प्लस का वन हो रहा था, क्या हो रहा था, प्लस का वन का लॉजिक चल रहा था दो बार में, ठीक है। अन्य सभी में क्या हो रहा है, अन्य सभी में माइनस का वन माइनस का वन चल रहा है तीन ऑप्शन में। इस कारण हमारा तीन नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपका विषम उत्तर हो जाएगा, यानी असंगत समूह हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे। कहा गया है साथियों यदि ए प्लस को निर्दिष्ट करता है, बी गुणा को निर्दिष्ट करता है और सी माइनस को निर्दिष्ट करता है और डी भाग को निर्दिष्ट करता है, तो निम्नलिखित समीकरण में से प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। अच्छा सा प्रश्न है गणितीय समीकरण का। देखिए इसको हम यहाँ पर लिखेंगे 18, ठीक है। 18 के बाद में एक मिनट थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे हम लोग 18, ए का मान क्या है साथियों, ए करता है प्लस को निर्दिष्ट तो हम प्लस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में है 23 और माइनस सी किसको प्रदर्शित करता है, सी करता है माइनस को, देखो लास्ट में लिखा है, तो यहाँ पर 23 माइनस में क्या हो जाएगा 6, और बी साथियों गुणा को निर्दिष्ट करता है तो ये आपका गुणा हो जाएगा और ब्रैकेट यहाँ पर बंद है अभी, ठीक है। छियानवे, छियानवे और डी कैसे डिवाइड को निर्दिष्ट करता है तो यहाँ पर हो जाएगा छियानवे डिवाइड सोलह, ये ब्रैकेट बंद हो जाएगा। उसके बाद ए कैसे करता है तो साथियों प्लस को करता है, हम प्लस तीन कर देंगे, और बी कैसे करता है, बी करता है गुणा को, तो हम यहाँ पर गुणा बारह कर देंगे, ठीक है। इस तरह से आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। अब बताना है साथी क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आ जाएगा, इसमें से, इसमें से ही तो बताना है, जल्दी से बता दो क्या आएगा। देखो इसके लिए साथियों हम बोर्ड मास का प्रयोग करेंगे, बी ओ डी और उसके बाद एम ए एस, ठीक है, bracket of divide multiply add subtract, ठीक है, ये होता है बोर्ड मास। सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर देखो 18 है, 18 प्लस में हो जाएगा 23, ठीक है, माइनस का 6 है, गुणा में यहाँ पर भाग करेंगे सोलह छक्के छियानवे, तो ये छः हो जाएगा। इसके बाद प्लस में यहाँ पर बारह तिया छत्तीस कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या कर देंगे बारह तिया छत्तीस कर देंगे, इस तरह से याद रखेंगे। एक मिनट, ये हमारा छत्तीस हो जाएगा। इसके बाद अब क्या होगा भैया, ये जुड़ जाएंगे चूंकि प्लस के हैं, ये प्लस के हैं जुड़ जाएंगे तो तेईस अठारह इकतालीस और यहाँ पर माइनस का छः छंग छत्तीस और ये प्लस का छत्तीस है प्यारे दोस्तों, एक माइनस का छत्तीस दूसरा प्लस का छत्तीस कट जाएगा और इस प्रश्न का उत्तर बन जाएगा फोर्टी वन। क्या बन जाएगा साथियों, फोर्टी वन बन जाएगा, यानी कि इकतालीस। इकतालीस कहाँ पर है, दो नंबर के विकल्प में है साथियों, दो नंबर का विकल्प हमारा सही उत्तर बनेगा, ठीक है। दो नंबर के विकल्प का स्थान जरूर बदला है लेकिन उत्तर दो ही नंबर का विकल्प बनेगा जिसमें इकतालीस दिया है, ठीक है। इस बात को आप सभी अच्छे से याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आ जाते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर पांच, जिसमें कहा गया है साथियों उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो गौर से देखो, ये एक महत्वपूर्ण है, इसको आप एमसीक्यू लगाओ, इस क्वेश्चन को आप लोग एमसीक्यू लगाओ। क्यों? क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका लॉजिक बहुत प्यारा है। लॉजिक क्या है, देखो सबसे पहले लिखा गया है एस एल आई और एम, ठीक है, ये लिखा है एस एल I am और इसको लिखा गया है एम और उसके बाद में साथियों एच और उसके बाद में क्यू और उसके बाद में ओ, ठीक है। और आगे कोडिंग बतानी है हमें किसकी, तो याद रखेंगे आगे कोडिंग बतानी है सी ओ एल डी की, ठीक है, किसकी, सी ओ एल डी की। तो इसका जो लॉजिक है साथियों वो बहुत महत्वपूर्ण है। क्या लॉजिक है, तो देखो बात करते हैं। सबसे पहले दिए गए इस लेटर को, ये जो अक्षर समूह दे रखा है एस एल I am को, इसको हमें करना है वर्णानुक्रम में व्यवस्थित, यानी कि बढ़ के अवरोही आरोही क्रम में, किसमें, बढ़ के आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। कौन से वाले को, इस स्लिम को। तो सबसे पहले मुझे बताओ क्या आएगा, तो आप बोलेंगे यहाँ पर एस एल I am है, तो भैया सबसे पहले आई आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद में एल आ जाएगा, उसके बाद में एम आ जाएगा, फिर एस आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से, इस तरह से याद रखेंगे आप लोग। ये जब हमारा हमारा वर्णानुक्रम में व्यवस्थित होगा तो कुछ इस तरीके से आएगा।
तो अब देखो साथियों, जब हमने इसको वर्णानुक्रम में व्यवस्थित कर दिया, कैसे? इसे, ठीक है, एक मिनट, इसको हमने क्या किया, वर्णानुक्रम में व्यवस्थित कर दिया, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। ये एस कहाँ गया यार, ठीक है, इसको एक मिनट, एक मिनट दादा, ये इसको हमने एस को यहाँ पे रखा और अब ये हमारा क्या हो गया, वर्णानुक्रम में व्यवस्थित हो गया। देखो इसका जो होता है स्थानीय मान, इसका स्थानीय मान देखो किस किस का, तो आप बोलेंगे आई का, किसका, आई का। साथियों आई हमारी नौ पर होती है और नौ में से यहाँ पर चार जुड़ेगा तो तेरह पर एम आएगा, ठीक है, नौ में से चार जुड़ेगा तो तेरह पर एम आएगा। आगे एल होता है प्यारे दोस्तों बारह पर और इसमें से चार घटेगा, इसमें से चार घटेगा तो आठ आएगा, आठ एच पर होता है, सॉरी एच आठ पर होता है। इसके अलावा, इसके अलावा एम तेरह पर होता है, तो भैया अब की बार में फिर से तेरह चार सत्रह, क्योंकि क्यू जो होता है वो सत्रह पर होता है, तो यहाँ पर चार जुड़ जाएगा, ये हमारा सत्रह पर आता है। गौर से देख लो अगर कंफ्यूजन हो रही, क्यू सत्रह पर आता है, एच आठ पर आता है, एम तेरह पर आता है, ये आई नौ पर आता है, एल बारह पर, एम तेरह पर और एस उन्नीस पर। तो अब की बार में देखो प्लस चार माइनस चार फिर प्लस चार, तो अगली बार में फिर से माइनस चार हो जाएगा। उन्नीस पर एस आता है तो उन्नीस में से चार घटाएंगे तो पंद्रह पर ओ आ जाएगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो मैं करता हूं क्या, ये जो कोल्ड दे रखा है इसको पहले मैं आरो-, आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेता हूं। कौन से क्रम में, आरोही क्रम में, जैसे हमने पीछे किया था। तो ये हमारा आरोही क्रम में कुछ इस तरीके से बनेगा। देखो सबसे पहले इसमें क्या आएगा, सी ओ एल डी में पहले सी आएगा, फिर डी आएगा, फिर क्या आएगा, सी ओ एल एल आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, ओ आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से। अब इसमें हमें प्लस चार माइनस चार प्लस चार माइनस चार ये करना है। तो भैया प्लस चार करोगे आप लोग तो सी में से चार जुड़ेगा तो कितना होगा, सात, मतलब जी आना चाहिए। ये जो जी है ना ये सात पर होती है, ठीक है, इस तरह से जी आ जाएगी। और माइनस चार यहाँ पर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस चार, तो डी में से चार चला जाएगा, क्योंकि डी जो होता है उसका स्थानीय मान ही चार होता है, और चार में से चार जाएगा तो क्या जीरो बचना चाहिए। आप बोलेंगे नहीं सर, अंग्रेजी वर्णमाला है, अगर चार में से चार जाता है तो हमारा जेड बचता है, क्या बचता है, जेड। इसके अलावा यहां पर अब प्लस चार हो जाएगा, देखो एल बारह पर होता है, चार जुड़ेगा तो सोलह मतलब पी हो जाएगा। और इसके बाद ये पंद्रह पर होता है ओ, अभी देखा था ना, तो पंद्रह पर होता है, पंद्रह में से चार घटेगा तो ये ग्यारह आएगा, ग्यारह पर होता है के। तो इस प्रश्न का जो उत्तर बनेगा वो साथियों जी जेड पी के बनेगा। जी जेड पी के आपको विकल्प नंबर चार में दिया है, ये सही उत्तर है। देखो ये समझाने के लिए थोड़ा समय ले सकता है, लेकिन सबसे पहले आप दिए गए शब्दों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कर दो, उसके बाद यहाँ पर इस लॉजिक को लगाओ। फिर वही हमने यहाँ पर किया कोल्ड में, इसको पहले दिए गए शब्दों को आरोही क्रम में व्यवस्थित किया, फिर ये लॉजिक लगाया तो उत्तर हमारा जी जेड पी के बन जाएगा। इस बात को याद रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न में क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छठवें नंबर का दिया गया है। कह रहा है साथियों यदि हैक को ये लिखा जाता है, डिग को ये लिखा जाता है, तो बाइक का कोड क्या होगा। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, अच्छे से देखिए। यहां पर हम लिख देते हैं हैक को, किसको, हैक को, एच, उसके बाद ई, उसके बाद क्या हो जाएगा सी, फिर हो जाएगा के। इसको क्या लिखा गया है तो याद रखेंगे नौ, नौ के बाद में साथियों क्या बोलेंगे चार, चार के बाद में फिर से चार और दस, इस तरह से लिखा गया है। इसके अलावा dig, D I G, D I G, इसके क्या लिखा है तो आप बोलेंगे सर पाँच लिखा है और उसके बाद में आठ लिखा है, फिर से आठ लिखा है।
इसके बाद यहाँ पर हमें किसी का कोड बताना है। भाई कोड किसका बताना है, तो बाइक का, बी आई के ई, ठीक है, बी आई के ई, इसका कोड बताना है। तो साथियों इसका कोड समझो, पहले इसका लॉजिक समझो। लॉजिक क्या है, तो प्यारा सा लॉजिक है। देखो एच कितने पर, आठ पर होता है, ई हमारा पाँच पर होता है, सी तीन पर होता है और के ग्यारह पर होता है। यहाँ पर डी चार पर होता है और आई नौ पर होता है, और साथियों ये जो जी दे रखा है ना, ये सात पर होता है। बी हमारा दो पर होता है, आई हमारा नौ पर होता है, के ग्यारह पर होता है और ई हमारा कितने पर, तो बोलेंगे पाँच पर होता है। कुछ इस तरीके से हमने इसको लिख लिया। लेकिन भाई ये जो जनसंख्या, माफी चाहेंगे, ये जो संख्याएं हैं, ये संख्याएं आपकी कुछ इस तरीके से लिखेंगी। आठ में एक जोड़ा नौ, पाँच में एक घटा चार, तीन में एक जोड़ा चार और ग्यारह में एक घटा दस। तो यहाँ पर लॉजिक क्या है भैया, पहली बार में प्लस वन कर दो, दूसरी बार में माइनस वन, फिर से प्लस वन कर दो, आगे माइनस वन कर दो। इनमें से गौर से देख लो, अगर मैं कह रहा हूँ आपसे आठ पाँच तीन ग्यारह में से मैं कर रहा हूँ पहले प्लस वन, फिर माइनस वन, फिर प्लस वन, फिर माइनस वन, तो ये संख्याएं हमारे पास चौरानवे, यहाँ पर सॉरी नौ चार चार दस प्राप्त हो रही हैं। उसी प्रकार से यहाँ से पहले प्लस वन करेंगे, फिर माइनस वन करेंगे, फिर प्लस वन करेंगे। तो साथियों देखो प्लस वन करते ही हमारा चार में एक जुड़ेगा तो पाँच आ जाएगा, और माइनस वन करते ही नौ में एक घटेगा तो आठ आ जाएगा, फिर से प्लस वन करेंगे तो सात में एक जुड़ेगा तो आठ हो जाएगा। और यही लॉजिक यहाँ पर भी लगाना, plus one minus one plus one और आगे माइनस वन, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद अब देखिए बी दो पर है, जैसे ही प्लस वन करेंगे तो तीन आना चाहिए। तीन पर क्या होता है, आप बोलेंगे तीन ही होता है, तीन पर भैया तीन पर सी होता है, लेकिन हमें तो संख्याएं लिखनी है ना, आप बोलेंगे हाँ। तो तीन से शुरुआत होगी विकल्प की। तीन नंबर का विकल्प गलत है कि चूंकि ये किससे शुरुआत कर रहा है, ये शुरू कर रहा है एक से। इसके बाद ये नौ है तो अगली बार में माइनस वन करेंगे तो भैया नौ में से एक चला जाएगा तो आठ आना चाहिए, मतलब अड़तीस से शुरुआत, तो ये चौथा नंबर गलत हो गया। इसके बाद आगे ग्यारह में से एक जाएगा तो कितना बचेगा भाई, ग्यारह में से एक जाएगा तो दस बचना चाहिए, कितना, दस बचना चाहिए। और पाँच में से एक जुड़ेगा तो छः होना चाहिए, क्या होना चाहिए, छः। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का उत्तर बनेगा। मुझे लग रहा कहीं गड़बड़ हो गई, लगता है दया कहीं गड़बड़ हो गई है। वो गड़बड़ क्या है जल्दी से बताओ, बाइक का ही तो कोड बताना है। देखो पहली बार में प्लस वन फिर माइनस वन, तो मैंने कहा प्लस वन करते ही हमारा तीन से शुरू करेगा और माइनस वन करेंगे तो अड़तीस होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद ये ग्यारह है, चूंकि के है, के ग्यारह पर है तो माइनस माइनस वन नहीं दादा प्लस वन होगा, ये तो गड़बड़ हो गई ना यहाँ पर। देखो ये माइनस वन नहीं, यहाँ पर प्लस वन होगा, चूंकि प्लस वन माइनस वन चल रहा था, फिर प्लस वन फिर माइनस वन, ठीक है, इस तरीके से। तो ग्यारह में से एक जुड़ेगा तो बारह हो जाना चाहिए ना, बारह हो जाएगा, और पाँच में से एक घटेगा तो चार हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो अड़तीस एक सौ चौबीस इस प्रश्न का उत्तर आएगा, जो कि विकल्प नंबर एक में है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। विकल्प नंबर एक हमारा इस प्रश्न का सही जवाब है। अगले प्रश्न में आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सात एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह प्रश्न बहुत अच्छा बन सकता है आपके एग्जाम में, क्योंकि कई टीचर्स इसके अलग अलग कॉन्सेप्ट बताते हैं, लेकिन जो एसएससी के द्वारा फेवरेट क्वेश्चन बना था और इसका जो उत्तर बना गया मैं आपको वो बताऊंगा, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे।
तो दोस्तों पहले तो कागज है, फिर कॉपी है, फिर लेखन सामग्री। शब्दों के बीच में सही वेन आरेख क्या होगा ये बताना है। देखो गौर से समझो साथियों, यहां पर क्या होगा, देखो सबसे पहले तो एक आरेख आएगा जो हमारा लेखन सामग्री को रिप्रेजेंट करेगा। किसको? लेखन सामग्री को, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। एक आरेख आएगा जो सबसे पहले लेखन सामग्री को रिप्रेजेंट करेगा और लेखन सामग्री के अंतर्गत ही भैया कॉपी आती हैं। आप बोलेंगे हाँ सर, जो कॉपियां होती हैं वो लेखन सामग्री के अंतर्गत ही आती हैं। इसके अलावा और हमारी ये कागज भी तो कॉपी में ही आता है। तो ये प्यारे दोस्तों एक कॉपी के लिए देखो यहां पर देखो, एक मैं सी फोर कॉपी के लिए बना दूंगा, एक के फोर कागज के लिए बना दूंगा, ठीक है, इस तरह से। सी फोर कॉपी, चूंकि सारे के सारे कागज जो होते हैं वो कॉपी नहीं होते हैं, इस तरीके का बनेगा। तो एक आपका इसके लिए हो जाएगा कॉपी के लिए, एक कागज के लिए हो जाएगा। कुछ कागज ऐसे भी हैं जो किसी और चीजों में यूज होते हैं, जैसे किसी फाइल में, कॉपी में नहीं है, जरूरी नहीं कॉपी में ही हो, कोई किताब में हो जाते हैं, ठीक है। तो यहां पर कुछ पार्ट इस तरीके का बनेगा और यही उत्तर एसएससी ने साथियों माना है, ठीक है। इसमें क्या होगा, सबसे पहले एक आरेख होगा, उसके अंदर दो क्रॉस करते हुए आरेख होने चाहिए। दो क्रॉस करते हुए आरेख आएंगे तो ऐसा उत्तर जो है वो विकल्प नंबर डी में है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे, विकल्प नंबर डी सही हो जाएगा। लेकिन कई टीचर्स ने इसको ऐसे बताया है कि सबसे पहले लेखन सामग्री, उसके अंतर्गत आपका कागज और उसी के अंतर्गत कॉपी। तो भैया मुझे बताओ कॉपी में कागज भी तो होता है ना, तो आप बोलेंगे हाँ, लेकिन सारा का सारा कागज जरूरी नहीं कि कॉपी में ही हो, वो तो किताब में भी होता है। इस कारण ये गड़बड़ कर देता है, ठीक है, इसका कुछ पार्ट नहीं बना पाते हैं, इस कारण ये गलत उत्तर है। इसका उत्तर एग्जैक्टली ये माना गया है आयोग के द्वारा, इस बात को याद रखेंगे। विकल्प नंबर डी सही है। अगले प्रश्न में आ जाइए। अगला प्रश्न बोला है बी ए से बड़ा है, तो बी नाम का जो शख्स है वो ए से तो बड़ा है, मतलब ए से ऊपर आएगा, परंतु सी से छोटा है, तो भैया सी से छोटा है तो नीचे कर दो। <coughs> अब उसने बोला है ई जो है वो डी से छोटा है, ई नाम का जो शख्स है वो डी से छोटा है परंतु ए से बड़ा है। ई नाम का शख्स क्या है, डी से छोटा है, ई नाम का शख्स डी से छोटा है परंतु ए से क्या है, बड़ा है। अब कह रहा है यदि सी आयु में डी से छोटा है, यदि जो सी है वो आयु में किससे छोटा है, डी से छोटा है। कह रहा है सी आयु में डी से छोटा है, तो मतलब सी नीचे आएगा, डी ऊपर आ जाएगा। सी आयु में डी से छोटा है, तो कह रहा है आयु में सबसे बड़ा कौन है। तो गौर से देखो साथियों, इसके लिए कुछ ऐसा बन सकता है, इसके लिए ऐसा आरेख बनेगा। कैसा बनेगा तो गौर से समझेंगे। यहाँ पर सबसे पहले तो ए नीचे आ जाएगा, ए से बड़ा कौन है, बी है, बी से बड़ा कौन है, सी है। लेकिन यहां पर ए से बड़ा ई दे रखा है, ए से बड़ा ई दे रखा है, तो ई के लिए एक पोजीशन ये आ सकती है। गौर से समझना है आपको, कहां पर मैं कह रहा हूं अगर ई से ये ए से बड़ा ई है तो ई के लिए एक पोजीशन यहां पर आ सकती है, यहां पर ई आ जाएगा। इसके अलावा एक पोजीशन ये भी आ सकती है, ये यहां पर ई आ जाएगा। इसके अलावा एक पोजीशन यहां भी आ सकती है कि ई यहां भी आ जाएगा। लेकिन साथियों प्रश्न में उसने एक लाइन दी है कि सी आयु में डी से छोटा है। जो सी नाम का शख्स है जो हमारे पास सी नाम का शख्स है, ये रहा, ये वाला, ये किससे छोटा है? तो डी से छोटा है, तो मैं डी को सबसे बड़ा बना दूंगा ऊपर, ठीक है, इस तरह से। और उसने ये बोला है यहां पर इस लाइन में कि जो ई है वो डी से तो छोटा है, तो भैया डी से छोटा यहां पर भी ई है, डी से छोटा यहां पर भी ई है, डी से छोटा यहां पर भी ई है। और ई को अगर आप एक बार फिर से देखें तो ए से बड़ा यहां पर भी है, ए से बड़ा यहां पर भी है और ए से बड़ा यहां पर भी है। तो कुछ इस तरीके की आरेख बनेंगे। ई की पोजीशन कंफर्म नहीं है, जो ई नाम का शख्स है इसकी पोजीशन कंफर्म नहीं है, परंतु डी की, सी की और बी की और ए की, सॉरी जो ए है और जो डी है इनकी पोजीशन कंफर्म है कि सबसे नीचे तो ए आएगा और सबसे ऊपर डी आएगा, मतलब सबसे बड़ा तो डी है और सबसे छोटा ए है। तो भैया कह रहा है आयु में सबसे बड़ा कौन है, तो आप बोलेंगे डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा साथियों? डी हो जाएगा। इस बात को याद रखेंगे। देखो कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो ऐसे लिख लो, जो बी है देखो यहां पर देखो एक मिनट फिर से बता देते हैं, जो बी है वो ए से बड़ा है और सी से छोटा है, ठीक है, इस तरह से। उसने बोला है सी आयु में डी से बड़ा है, सी आयु में किससे बड़ा है? डी, सी आयु में डी से छोटा है, सी आयु में डी से छोटा है, तो डी ऊपर बन जाएगा सी के, तो आप बोलेंगे हाँ। इसके बाद बोला है ई डी से छोटा है, तो ई नाम का जो शख्स है वो डी से छोटा है परंतु ए से बड़ा है, तो ये एक आरेख आना चाहिए, मतलब इसके लिए कुछ अलग अलग कंडीशन बन सकती है ई की। ई की एग्जैक्टली पता नहीं, लेकिन सबसे बड़ा पूछा है तो सबसे बड़ा डी हो जाएगा, ठीक है, वही मैंने बताया आप लोगों को। अगले प्रश्न में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर नौ एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। कहा गया है निम्नलिखित आकृति में कुल कितने त्रिभुज स्थित हैं। तो साथियों इसको मैं एक शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा। एक आपके सामने चतुर्भुज है, जब भी उसके विकर्ण परस्पर काट रहे हो साथियों, जब भी कोई चतुर्भुज आपके सामने आता है और उसके विकर्ण परस्पर काटते हो तो ये ट्रिक लगाते हैं इसमें नंबर दे करके, एक दो तीन और चार। तो साथियों चार हमने देखा, चार का गुणा कर देंगे दो में, सबसे बड़ा वाला जो नंबर है उसका डबल करते हैं, सीधा पता चल जाता है कि कितने त्रिभुज हैं साथियों, आठ त्रिभुज हैं। और यही लॉजिक का प्रयोग हम यहाँ पर भी करेंगे। देखो यहीं पर यही लॉजिक का प्रयोग करेंगे, कैसे करेंगे गौर से देखते जाओ। ये जो आरेख है ये यहाँ पर मिल रहा है, अगर मैं इस लाइन को मिटाता हूँ, गौर से देखो कौन सी लाइन, ये वाली लाइन, एक मिनट, अगर मैं इस वाली लाइन को मिटा देता हूँ, कौन सी, ये वाली लाइन को, तो ये ऐसा ऐसा ही दिखाई दे रहा है। अगर गौर से आप लोग देख पा रहे हैं, अगर आप लोग गौर से देख पा रहे हैं तो यही तो दिखाई दे रहा है यहाँ पर, देखो ये वाला, एक मिनट, ये ये आकृति जो है ये आकृति सेम हो गई ना, आप बोलेंगे हाँ सर। तो एक दो तीन और चार, मतलब यहां से कितने मिल जाएंगे, चार दूनी के आठ, ठीक है, याद रखेंगे यहां से कितने मिल जाएंगे, इसको मैं एक बार बैक करता हूं, ठीक है, यहां से कितने मिल जाएंगे तो आठ मिल गए। यहां पर साथियों हमें आठ मिल गए, लेकिन जब तक ये आकृति नहीं थी। अब दोस्तों यहां पर कुछ त्रिभुज बदल जाएंगे, कैसे, देखो मैंने कहा अगर आपको यहां से टोटल आठ मिल चुके हैं इस लाइन के ना होते हुए, अब मैं इस लाइन को जोड़ देता हूं तो कुछ त्रिभुज मिलेंगे। देखो जैसे एक त्रिभुज ये मिलेगा, कौन सा वाला, यहां पर देखो ये वाला, एक त्रिभुज ये मिलेगा और दूसरा त्रिभुज ये नीचे मिलेगा, तो आठ में दो जोड़ दो दस। एक त्रिभुज साथियों ये मिलेगा और दूसरा त्रिभुज ये अलग से छोटू सा ये नीचे मिलेगा, तो दो जोड़ दो इसमें दस दो बारह। इसके अलावा कुछ त्रिभुज अभी और मिलेंगे, कौन कौन से मिलेंगे तो आप गौर से देखो। एक तो साथियों त्रिभुज यहां से मिल जाएगा ये वाला, एक ये त्रिभुज मिल जाएगा, ठीक है, ये वाला, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। तो इसके अलावा और कुछ मिल रहे हैं, और कौन से मिल रहे हैं भैया, एक ये वाला भी तो मिलेगा, यहाँ पर, यहाँ पर ये भी मिलेगा, तो एक ये मिल जाएगा, तो दो प्लस और कर देते हैं, आठ दो दस, दस दो बारह, बारह दो चौदह। अभी एक साथी और मिलेगा, वो कहाँ पर है, वो आप लोगों का यहाँ पर है। देखो गौर से, अभी मैंने ये काउंट नहीं किया था, ये बड़ा वाला, ये जो रेड कलर से मैं बता रहा हूँ, ये, ये त्रिभुज, ये त्रिभुज मैंने काउंट नहीं किया भाई, ये वाला त्रिभुज भी एक बनेगा, तो एक यहाँ पर प्लस हो जाएगा। तो साथियों इस आकृति में कुल जो त्रिभुजों की संख्या आएगी, जो यहाँ पर कुल त्रिभुजों की संख्या आएगी वो आप लोगों की आएगी आठ, आठ के बाद दो दस, दस दो बारह, बारह दो चौदह, चौदह एक पंद्रह, कितने हो जाएंगे साथी, पंद्रह हो जाएंगे। और विकल्प नंबर सी में ये हमें दे रखा है कितने त्रिभुज हैं, तो आप बोलेंगे पंद्रह त्रिभुज। देखो इसको मैं एक बार मिटा देता हूं, आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, जब भी एग्जाम में ऐसी आकृति मिल जाती है तो सीधे पंद्रह बताएंगे। क्या बताएंगे, चाहे रट लो चाहे जो कुछ कर लो, पंद्रह आपको बताने हैं, मैंने एक एक करके काउंट करवा दिए हैं। अगले प्रश्न में आ जाइए। कहा गया है साथियों, कह रहे निम्नलिखित चित्र में संख्याएं भारतीय नेता और गायकों को दर्शाती हैं, इनमें से कौन सा क्षेत्र है जो भारतीय गायक हो परंतु नेता ना हो? ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो भारतीय हैं, गायक हैं परंतु नेता नहीं है? ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। तो देखो साथियों, भारतीय भी होना चाहिए, मतलब भारत के लिए कहां पर ये वाला सर्कल, ये सर्कल आना चाहिए। और कह रहा है कि गायक भी होना चाहिए, तो गायक के लिए ग्रीन वाला सर्कल आना चाहिए। इसके अलावा उसने बोला है नेता ना हो, अर्थात रेड सर्कल में जो भी आ रहे हैं वो नहीं होने चाहिए। तो रेड सर्कल में दो आ रहा नहीं होगा, तीन आ रहा नहीं होगा, चार आ रहा, पाँच आ रहा नहीं होगा। देखो ये कितना है, पाँच आ रहा है नहीं होगा, छः आ रहा नहीं होगा। चूंकि उसने बोला कि नेता ना हो, भारतीय हो गायक हो लेकिन नेता ना हो, तो भैया ये एक नंबर तो केवल भारतीय में आ रहा है, गायक में केवल सात आ रहा है, दोनों में आने वाला कॉमन नंबर जो है वो चार है। क्या है, चार है, जो आपका भारतीय भी है गायक भी है। और विकल्प नंबर सी में हमें दिया है चार नंबर, चार नंबर आपका हो जाएगा, भारतीय भी हो जाएगा गायक भी हो जाएगा, इस बात को याद रखेंगे। अगले प्रश्न में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह भी सीरीज से संबंधित है। चलिए इसको देख लेते हैं। इसकी सीरीज को थोड़ा अलग से लिखते हैं। एक है, सबसे पहले क्या है तो साथियों याद रखेंगे एक है, एक के बाद में सत्ताईस है, सत्ताईस के बाद में एक सौ पच्चीस है, एक सौ पच्चीस के बाद में थ्री फोर्टी थ्री यानी तीन सौ तैंतालीस है, इसके अलावा सात सौ उनतीस है, ठीक है। और आगे ज्ञात करना है इस बॉक्स में क्या हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे। तो देखो साथियों यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको देखेंगे जब आप लोग इस वाले को, तो ये लिखिए एक की पावर तीन, सत्ताईस को जब आप देख रहे हैं ये लिखिए तीन की पावर तीन, जब आप एक सौ पच्चीस को देख रहे हैं तो ये लिखिए पाँच की पावर तीन, जब आप देख रहे हैं तीन सौ तैंतालीस को तो ये लिखिए सात की पावर तीन, और यहाँ पर अगर आप देखने जाओगे तो ये नौ की पावर तीन है। तो अगला वाला मतलब क्या होना चाहिए, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर विषम संख्याओं का पेयर है। किसका, विषम संख्याओं का पेयर है। विषम में एक तीन पाँच सात नौ, तो अगली वाली ग्यारह, और ग्यारह की पावर तीन साथियों वो हम पढ़ते आए हैं बचपन से, तेरह इकतीस होता है। क्या होता है, तेरह इकतीस होता है, इस बात को याद रखेंगे। तेरह इकतीस कहाँ पर है, विकल्प नंबर दो में। विकल्प नंबर दो इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर विकल्प नंबर दो तेरह इकतीस बनेगा। लॉजिक क्या था, यहाँ पर आप जो आपकी विषम संख्याएं होती हैं उनकी क्रमागत पावर तीन चल रही थी, यानी कि यहाँ पर घन चल रहा था, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। और साथियों आज की क्लास को यहीं।